कि यहां पे ना तो कोई कभी चुना हुगा ना ही कोई कि यहां पे कुछ लोग अद्यक्ष और उपाद्यक्ष बन गए हैं और वो लोग अब आई दिन किसी बात को लेकर लोगों को परिशान करते हैं एक तो मेंटिनेंस की राशी उन्होंने अपनी मर्जी से बहुत जादा बढ़ा दिए 15,000 रुपे पर एयर हर फ्लैट से मिलता ह अनको फ्लैट और दुपलेक्स ऐसे कुल मिला के साड़े 600 रुप रहवासी है लगधा रहे हैं और जिफ फ्लैट और दुपलेक्स मिला कि 95 लैट के सब्सें इन के पास अमांट जाता है और मेंटिनेंस बहुत जादा है लोगों ने अबजेक्शन उठाया लेकिन ये लोग मानते हैं मिल्टिंग करते हैं चार लोगों की उसके बाद बाकी किसी को कुछ भूचना ने दिजाती है मेरे घर में चार दिन से पानी काट दिया है मंडे को सुबास से मेरे आँ पानी नहीं है जब मैंने इमसे पूछा कि मेरे आँ पानी क्यों काट दिया गया है तो बोले आपका मेंटिनेंस जमा नहीं हुआ है, एक महने का, मैं 10% में किराया बढ़ा के लेते हैं, वो हम बढ़ा के दे रहे हैं, उसके बाद मेंटिनेंस इतना जादा है, तो हो मेरे मकान मालिक ही पे करते हैं, मैं नहीं कर सकती हूँ, मेरे मकान मालिक अभी चुकी बाहर हैं, तो मै आपर क्या में अंटेननस को लेगे थोड़ी प्रब्लम रहती हैं, में अंटेनस तो फूरी जादा लिये हैं, जब पे नहीं करें तो 50 रुपीज ज़ादा ले लेते हैं, परडे के इसाब से 50 रुपीज लेते हैं, मैं बोगो 700-800 रुपीज करके आई हूं, कुछ लेट हो गय सब्सक्राइब करते हैं, थोड़ा सा मैंटेन भी ये सब साथ सफाई चल लेगे हैं इंटार, लिब और भी बहुत सारे लोग हैं, लेकिन इतने तो ये सामने इन्होंने लिखे दिया है, बाकी लिखे कहते हैं कि गुड़ागर्दी करते हैं, बाद में कौन लड़ेगा, क् करेंगे!